देखेंगे कि आने वाले समय में हम लोगों को बैंक निफ्टी और निफ्टी में किस तरीके का मोमेंटम दिख सकता है और मार्केट में जो एक ट्रिगर वेटिंग है वो ट्रिगर के बाद मार्केट में किस तरीके का मोमेंटम हो सकता है। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं निफ्टी का एनालिसिस। अभी आपके सामने मैंने जो चार्ट लगाया हुआ है वो निफ्टी का स्पॉट का डेली का चार्ट है। अगर आप लोग देखोगे तो ये जो ट्रेंड लाइन है, इस ट्रेंड लाइन के नीचे जब तक मार्केट बना है तब तक डाउन ट्रेंड बना रहेगा और अगर इस ट्रेंड लाइन के ऊपर मार्केट आता है तो ही मार्केट में अपसाइड का मोमेंटम स्टार्ट हो सकता है। अगर आप इस डाउन ट्रेंड के फेज में देखोगे तो आपको यहाँ पर दिखाई देगा कि मार्केट में जो है वो एक ट्रेंडी फेज के बाद हम लोगों को एक रिट्रेसमेंट का फेज देखने को मिल चुका है। तो जब भी मार्केट इस रिट्रेसमेंट के फेज में आता है तो हम लोगों को यहाँ पर एक रेंज बाउंड का मोमेंटम देखने को मिलता है। बस इसी तरीके का सिनेरियो अभी मार्केट में चल रहा है। अगर आप देखोगे तो पिछले एक हफ्ते से मार्केट में ज़्यादा कुछ गिरावट या अपसाइड का मोमेंटम हम लोगों को देखने को नहीं मिला है। तो ये जो रेंज बाउंड का मोमेंटम बना हुआ है, इस रेंज बाउंड के मोमेंटम में हम लोग प्राइस एक्शन का एनालिसिस करेंगे, उसको ओपन इंटरेस्ट के डेटा के साथ क्लब करेंगे और फिर उसके बाद ट्रेड करने का डिसीजन ले लेंगे। अगर आप यहाँ पर देखोगे तो जब तक मार्केट इस ट्रेंड लाइन के नीचे रहेगा, मेरे लिए बेस्ट ट्रेडिंग स्ट्रेटजी रहेगा सेल ऑन द राइज का। मतलब जब भी मार्केट ऊपर रेजिस्टेंस लेवल के करीब आ जाएगा मैं वहाँ पे सेल करना प्रेफर करूँगा, या फिर मार्केट में जो इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल है इसको मार्केट जब डाउन साइड की तरफ ब्रेक करेगा तो वहाँ पे मैं सेल करना प्रेफर करूंगा। इस प्राइस एक्शन के लॉजिक को आप नोट डाउन करके रखिए और नेक्स्ट टाइम LIVE MARKET में इसको इंप्लीमेंट करना चालू कीजिए। अगर हम लोगों के लिए बेस्ट ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी कब मिल सकता है तो हम लोगों को सबसे पहले चार्ट के ऊपर ड्रॉ करना पड़ेगा कि कब मार्केट जो है वो इस रेंज बाउंड जोन को ब्रेक करेगा। अगर यहाँ पर अगर आप देखोगे तो आपके सामने मैंने एक जोन ड्रॉ करके रखा हुआ है। ये मार्केट का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रेंज बाउंड जोन बन जाएगा। जब तक मार्केट इस लेवल के नीचे नहीं आ जाता हम लोगों को एक शार्प फॉल देखने को नहीं मिल सकता। यहाँ पर जब मार्केट आ जाएगा तो हाई प्रोबेबिलिटी है मार्केट में एक निगेटिव न्यूज़ का ट्रिगर आने वाले हफ्ते में हम लोगों को मिल जाएगा। वो कहीं पे भी आ सकता है, it doesn't matter for us. हमारे लिए इंपॉर्टेंट क्या है, हम लोगों को रिजल्ट चाहिए जो अपने अकाउंट में रिफ्लेक्ट हो। हम लोगों के लिए रीज़न क्या है वो इम्पोर्टेंट नहीं है, रीज़न कौन से भी रह सकते हैं, लेकिन हमारा फोकस जो रहेगा वो ट्रेड के ऊपर रहेगा। अभी हम लोगों के लिए क्या करना रहेगा, मैंने आपको बताया हुआ था कि जो लोगों का पोर्टफोलियो माइनस में चल रहा है उनके लिए मैं एवरेजिंग करने का लेवल आपको बता दूंगा। तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप लोगों का जो भी पोर्टफोलियो है अभी उसके थोड़े मुझे बता दीजिए कमेंट सेक्शन में कि कितना परसेंट माइनस में चल रहा है और आपके पास मिड कैप, स्मॉल कैप और लार्ज कैप के कितने शेयर होल्ड है। सबसे बेस्ट आपको एवरेजिंग करने का समय जब आएगा जब मार्केट में एक डेली कैंडल यहाँ पे इस ट्रेंड लाइन के ऊपर क्लोज दे देगा। जब डेली कैंडल इस ट्रेंड लाइन के ऊपर क्लोज देगा तो हाई प्रोबेबिलिटी है मार्केट इस मोमेंटम को अपसाइड की तरफ कंटिन्यू रख सकता है।
अगर मार्केट इस ट्रेंड लाइन के नीचे कंसोलिडेट होता है तो जितना ज़्यादा टाइम कंसोलिडेट हो जाएगा फिर ब्रेकआउट के बाद उतना बड़ा डाउनफॉल अभी भी देखने को मिल सकता है। यहाँ पर ये जो मोमेंटम हुआ है इसमें फंस मत जाना, ये जो मोमेंटम है ये रिट्रेसमेंट का मोमेंटम है। यहाँ पे कहीं भी अपसाइड का ट्रेंड हम लोगों के लिए डेवलप नहीं हुआ है। अपसाइड का ट्रेंड जो है वो इसी ट्रेंड लाइन के ऊपर डेवलप होने वाला है। अभी देख लेते हैं कि इंट्राडे में हम लोगों को कौन से लेवल के ऊपर ट्रेडिंग का अपॉर्चुनिटी मिल सकता है। उसके लिए हमें 15 मिनट चार्ट के ऊपर जाना पड़ेगा। अभी आपके सामने मैंने 15 मिनट का चार्ट लगाया हुआ है। ये 15 मिनट के चार्ट में हम लोगों को कहाँ पे फोकस करना पड़ेगा कि कौन से लेवल के बाद मार्केट में बड़े प्लेयर का एंट्री या एग्जिट हो सकता है। इसके लिए हम लोग प्रीवियस चार्ट को यूज करेंगे। प्रीवियस चार्ट में हम लोगों को यहाँ पर क्लियर कट दिखाई दे रहा है कि एक बड़ा फॉल इस लेवल से शुरू हुआ था, तो ये लेवल हमारे लिए इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस लेवल की तरह काम करेगा। फिर उसके बाद अगर हम लोग डाउन साइड से ट्रेंड लाइन ड्रॉ करते हैं तो ये ट्रेंड लाइन हमारे लिए बहुत ही लंबा आ रहा है, तो फिलहाल के लिए इसके ऊपर हम लोग फोकस नहीं करेंगे। हम लोगों के लिए कल के दिन इंपॉर्टेंट मतलब मंडे के दिन इंपॉर्टेंट ट्रेंड कहाँ पे मिलेगा, जब मार्केट इस लेवल के करीब डायरेक्टली गैप अप ओपन हो जाएगा तो हाई प्रोबेबिलिटी है मार्केट यहाँ से नीचे आ सकता है। तो उस केस में हम लोग 15,900 का जो पुट है वो 15,900 के पुट को यहाँ पर बाय करेंगे। हमारा पहला टारगेट जो रहेगा वो आज का जो क्लोजिंग प्राइस है ये हमारा पहला टारगेट रहेगा। अगर मार्केट गैप डाउन के साथ ओपन हो जाता है तो इमीडिएट कोई भी ट्रेड मत कीजिए, मार्केट को थोड़ा कंसोलिडेट होने दीजिए। फिर मैं अपने इस प्री, प्री वाले चैनल में आपको अपडेट कर दूंगा जहां पे मैं बैंक निफ्टी निफ्टी ऑप्शन के इंट्राडे के सिग्नल्स देता हूं। ये चैनल का लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने डाला हुआ है, जहां पे एक लाख निन्यानवे हजार से ज़्यादा लोग जुड़े हुए हैं। अभी देख लेते हैं कि बैंक निफ्टी में किस तरीके का सिनेरियो बन रहा है और हमें कौन से लेवल के ऊपर ट्रेड करना पड़ेगा। सबसे पहले हम लोग बैंक निफ्टी का डेली चार्ट का एनालिसिस करेंगे। अभी आपके सामने मैंने डेली चार्ट लगाया हुआ है, जैसा मैंने आपको एनालिसिस का स्टेप सिखाया हुआ था उसी तरीके से सबसे पहले हम लोग देखेंगे कि मार्केट में लॉन्ग टर्म के हिसाब से कौन सा ट्रेंड चल रहा है। तो यहाँ पे एक बात हम लोगों को क्लियर हो गई कि मार्केट में लॉन्ग टर्म के हिसाब से यहाँ पर डाउन ट्रेंड चल रहा है। अभी डाउन ट्रेंड में हम लोगों को यहाँ पे एक रिट्रेसमेंट का फेज क्लियर कट दिखाई दे रहा है। तो इस रिट्रेसमेंट के फेज में हम लोग देखेंगे कि ऊपर की साइड में कहाँ पे हम लोगों को रेजिस्टेंस का लेवल मिल सकता है। तो मार्केट अभी एग्जैक्टली रेजिस्टेंस लेवल के करीब आ चुका है। तैंतीस हज़ार सात सौ चौहत्तर का जो लेवल है यह हमारे लिए एज ए रेजिस्टेंस की तरह काम करेगा। तो मतलब मंडे के दिन या ट्यूसडे के दिन मार्केट यहाँ पे बहुत टाइम के लिए कंसोलिडेट होता है और फिर इस लेवल को अपसाइड की तरफ ब्रेक करता है, तो मार्केट यहाँ पे एक गैप फिल करने के लिए आ सकता है। उस केस में हम लोग 50% क्वांटिटी के साथ ही बाय करना प्रेफर करेंगे। क्यों? क्योंकि यहाँ पे ओवरऑल ट्रेंड जो है वो मार्केट का डाउन ट्रेंड है। तो उस केस में हम लोग क्या करेंगे, 33,800 का जो कॉल है वो 33,800 के कॉल को यहाँ पर बाय करेंगे। ऊपर की साइड में हमारा टारगेट ये गैप का जो पॉइंट है 34,400 का, ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट टारगेट की तरह काम करेगा। मीनवाइल बीच में ये चौंतीस हज़ार का जो लेवल है, यहाँ पर अगर आप देखोगे तो कॉल की साइड में one of the highest open interest बन चुका है। तो मैं मेरे मेरी ये आशंका है कि यहाँ में से कुछ लोग हमारे लिए ट्रैप हो जाएंगे, तो वो ट्रैप होने के बाद हम लोगों को शॉर्ट कवरिंग का एक क्विक मोमेंटम आने वाले समय में बैंक निफ्टी में देखने को मिल सकता है, जिसके लिए हमें तैयार रहना पड़ेगा। मैं अपने इस फ्री वाले चैनल में इस ट्रेड के बारे में आपको अपडेट कर दूंगा। अभी देख लेते हैं कि इंट्राडे में किस तरीके का सिनेरियो बन रहा है। तो अभी आपके सामने मैंने इंट्राडे का चार्ट लगाया हुआ है। तो इंट्राडे के चार्ट में आपको क्लियर कट दिखाई देगा कि ऊपर की साइड में हम लोगों का जो रेजिस्टेंस लेवल है, ये रेजिस्टेंस लेवल को मार्केट ने मल्टीपल बार टेस्ट किया हुआ है, लेकिन यहाँ पे जो एक बड़ा फॉल मार्केट में हुआ था, इस बड़े फॉल की वजह से क्या हो जाएगा, जो लोगों ने यहाँ पर कॉल राइट करके प्रॉफिट बनाया रहेगा उनमें से कुछ लोगों का मंथली वाला पोजीशन भी रहेगा, क्योंकि ये वीकली एक्सपायरी एक्चुअली ओवर हो चुका है इस दिन। अभी जो मंथली एक्सपायरी में जो लोगों ने यहाँ पर पोजीशन क्रिएट किए रहेंगे वो ओपन इंटरेस्ट की डेटा में क्लियर कट दिखाई दे रहा है। अगर आप यहाँ पर देखोगे तो मार्केट इस दिन कंप्लीटली रेंज बाउंड मोमेंटम दिखाया। इसके पीछे का रीजन यही है क्योंकि यहाँ पर जो लोगों ने ऑलरेडी पोजीशन बना के रखे हुए हैं मंथली सीरीज में, वो अभी तक यहाँ से एग्जिट हुए नहीं है। जो लोगों ने मेरा ऑप्शन चेन का फ्री का कोर्स किया रहेगा उनको ये कंसेप्ट समझ में आया रहेगा। फ्री का कोर्स कैसे करना है इसके डिटेल्स मैंने Telegram Channel के ऊपर डाले हुए हैं, जिसका लिंक वीडियो के नीचे है। तो हमारे लिए सबसे इंपॉर्टेंट क्या रहेगा कि मार्केट अगर इस लेवल के करीब कंसोलिडेट हो जाता है और एक दिन के लिए, और फिर मंगलवार के या बुधवार के दिन यहाँ पर हम लोगों को ब्रेकआउट मिलता है, तो वो हमारे लिए बेस्ट केस सिनेरियो हो सकता है। क्यों हो सकता है? क्योंकि अगर मंडे के दिन ही हम लोगों को यहाँ पे ब्रेकआउट मिलता है तो प्रीमियम मतलब उतने सस्ते नहीं रहेंगे जितना हम लोगों को एक्सपेक्टेड है। अगर ये बुधवार के दिन हम लोगों को या मंगलवार के दिन मिल जाएगा तो वो हमारे लिए बेस्ट अपॉर्चुनिटी रहेगा। हम लोगों को एक पॉइंट के ऊपर फोकस करना है कि जब भी हम लोग ट्रेडिंग करते हैं तो ट्रेडिंग करते समय हम लोगों के लिए इंपॉर्टेंट क्या रहेगा कि मार्केट ऊपर जाएगा या नीचे जाएगा, इसके बारे में मत सोचिए। मार्केट को फॉलो करने की कोशिश कीजिए। अगर आप मार्केट को फॉलो करना चालू कर दोगे तो ऑटोमेटिकली सक्सेस पैसा जो है वो आपको फॉलो करना चालू करेगा। बहुत सारे लोगों का प्रॉब्लम क्या आ जाता है, वो कन्फ्यूजन स्टेज में रहते हैं कि यहाँ से मार्केट ऊपर जाएगा या नीचे जाएगा। बेसिकली आपको मार्केट जो है वो प्रिडिक्ट करने की ज़रूरत नहीं है, आपको मार्केट को फॉलो करना आना चाहिए। मार्केट को फॉलो करने के लिए आपको टेक्निकल स्किल के साथ साथ साइकोलॉजिकल स्किल को भी डेवलप करना जरूरी है, क्योंकि आपके सक्सेस का 97% पार्ट जो है वो साइकोलॉजिकल स्किल काउंट करते हैं। टेक्निकल स्किल में हम लोगों के ऊपर हम लोगों को जिस पॉइंट के ऊपर फोकस करना है वो सिंपली सपोर्ट रेजिस्टेंस पॉइंट है, फिर उसके बाद ट्रेंड लाइन है, फिर उसके बाद चार्ट पैटर्न है। ये सभी पॉइंट हम लोग सीखने के बाद मनी मैनेजमेंट के ऊपर फोकस करेंगे। लेकिन ये सभी पॉइंट सीखने के बाद आप लोगों को जो प्रॉब्लम आता है वो लॉस का प्रॉब्लम आता है। आप लोग लॉस के ट्रेड को अवॉइड करने की कोशिश करते हो।
और ये लॉस के ट्रेड को अवॉइड करने की कोशिश में आप ट्रेडिंग स्ट्रेटजी को बार बार चेंज करते हो और इस लूप में फंस जाते हो। अगर इस लूप में से बाहर निकलना है तो सबसे पहले आपको चेक करना पड़ेगा कि मार्केट किस तरीके से बिहेव करता है, प्राइस एक्शन किस तरीके से होता है। जब एक बात ये हम लोगों को समझ में आ गई तो फिर हम लोगों को समझना पड़ेगा कि अपना माइंड किस तरीके से वर्क करता है, और ये दोनों का जब हम लोग सिंकिंग करेंगे तभी जाके आप एक प्रोफेशनल ट्रेडर की तरह इवॉल्व हो जाएंगे। ये पूरे प्रोसेस में अगर आपको कुछ डाउट है तो मुझे कमेंट सेक्शन में बता दीजिए, नेक्स्ट वीडियो में मैं आपके वो डाउट क्लियर करने की कोशिश करूंगा। ये वीडियो अच्छा लग रहा है तो इसको लाइक कीजिए और अपने YouTube चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन का बटन दबा दीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट एजुकेशनल वीडियो में। Thank you very much.